दोस्तों, जैसा कि आप बोर्ड पे लिखा हुआ एक क्वेश्चन देख रहे हो, क्वेश्चन ये है कि किसी वस्तु की 10 प्रतिशत तथा 10 प्रतिशत की दो क्रमवार मूल्य वृद्धियाँ किस एकमात्र मूल्य वृद्धि के समतुल्य है। दोस्तों, अगर आप भी किसी न किसी एग्जाम्स की, जैसे कि RAILWAY, BANKING या SSC के प्रिपरेशन में लगे हुए हैं, तो आपने ये सवाल percentage के चैप्टर में जरूर देखा होगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको इस बताने वाला हूं कि आखिर इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जा सकता है बिल्कुल कम से कम समय में। सबसे पहले मैं आपको एक short trick बताऊंगा, शॉर्टकट तरीका बताऊंगा इस क्वेश्चन को हल करने का, और उसके बाद सेकंड हाफ में मैं आपको ये बताऊंगा कि इस short trick के पीछे का लॉजिक क्या है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं baneshwarmahato, आप देख रहे हैं Romancing with Mathematics और हाजिर हूं मैं आपके साथ एक और percentage सीरीज का क्वेश्चन लेकर के, जो कि तीसरा टाइप है। तो शुरू करते हैं आज की video and let's get romantic with mathematics. दोस्तों, अगर आपके सामने इस प्रकार का कभी सवाल आ जाए तो उसे आप कैसे कम से कम समय में हल कर पाओगे बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से, चलिए मैं आपको बताता हूं। इसके लिए आपको एक सूत्र का इस्तेमाल करना होगा और वो सूत्र है A plus B plus A into B by hundred. अब आप कहेंगे दोस्तों कि यहां पर ए क्या है, बी क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि यहां पे इस क्वेश्चन में ये आपका ए है और ये आपका बी है। चलिए अब इसको अप्लाई कर देते हैं हम यहां पर। ए यहां पे 10 है, बी यहां पे 10 है और ए इंटू बी यानी कि 10 गुने 10 डिवाइडेड बाय 100, और इसे क्या रिजल्ट हमें मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा 10 प्लस 10 20, और यहां पे आपको मिल गया 1, यानी कि आपका आंसर क्या हो गया 21।
तो हमारा
तो आप कह सकते हैं कि ये जो 10% तथा 10% की दो क्रमवार मूल्य वृद्धियां हैं वो 21% के मूल्य वृद्धि के समतुल्य है। दोस्तों, अब प्रश्न ये उठता है कि आखिर ऐसा क्यों, ऐसा कैसे हो रहा है, ये सूत्र के पीछे का लॉजिक क्या है। तो उस लॉजिक को समझने के लिए मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूं। मान लीजिए दोस्तों, एक फैमिली है, उस फैमिली में एक लड़का है बिट्टू, ये उसकी बिट्टू की माँ है और ये है बिट्टू के पापा। एक दिन ऐसा हुआ कि बिट्टू को कुछ पैसों की जरूरत पड़ी और वो अपनी माँ के पास गया, अपनी माँ के पास गया। माँ से कहता है, मम्मी मुझे कुछ पैसों की जरूरत है, प्लीज मुझे कुछ पैसे दे। माँ कहती है, बेटे मैं तुम्हें पैसे तो जरूर दूंगी, लेकिन एक कंडीशन है। कंडीशन ये है कि तुम्हारे पास जितने भी पैसे अभी हैं मौजूद, मैं उसके सिर्फ तुम्हें 10% पैसे दूंगी। इतना सुनने के बाद बिट्टू वहां से चला जाता है अपने पापा के पास। वो अपने पापा से जाके कहता है, पापा पापा मुझे कुछ पैसों की जरूरत है। और उसके पापा कहते हैं कि बेटे मैं तुम्हें पैसे तो जरूर दूंगा, लेकिन कंडीशन एक है, और कंडीशन ये है कि तुम्हारे पास जितने पैसे होंगे मैं उसका 10% तुम्हें देने वाला हूं।
अब बिट्टू बड़ी सोच में पड़ गया कि अब वो क्या करे। उसने जब अपनी जेब में जाके तलाशा तो उसे पता चला कि उसके पास पहले से ही सौ रुपए थे और उसे वो लेकर के उस उन पैसों को लेकर के वो अपनी मम्मी के पास जाता है और कहता है मम्मी से कि मम्मी देखिए मेरे पास सौ रुपए है और आपने मुझसे वादा किया था कि आप मुझे मेरे पास जितने पैसे होंगे उसका दस परसेंट देने वाले हो। तो मम्मी ने उसे कितने पैसे दिए होंगे? जी हाँ, मम्मी ने उसे दिए दस रुपए। क्यों? क्योंकि सौ रुपए का दस परसेंट दस रुपए होता है। उसके बाद बिट्टू जो है अपने पापा के पास चला गया और अब अपने पापा के सामने कितने रुपए दिखाता है? जी हाँ, वो अपने पापा के सामने अब सौ नहीं बल्कि एक सौ दस रुपए रखता है। वो कहता है देखिए पापा मेरे पास एक सौ रुपए का नोट है और एक दस रुपए का नोट है। पापा ने कैलकुलेट किया, अगर सौ रुपए का दस परसेंट निकाला गया तो पापा ने उसे दस रुपए दिए और बाद में उसने वो दस रुपए का नोट निकाल के दिखाया, पापा मेरे पास एक दस का भी नोट है तो इसका भी दस परसेंट देना पड़ेगा आपको। और उसका दस परसेंट क्या होगा? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दस का दस परसेंट ये होता है, ये हो गया। यानी कि उसने अपनी माँ से दस रुपए अगर लिए होंगे तो पापा से ग्यारह रुपए लिए। और इस तरह से बिट्टू के पास कुल मिला के अब हो जाते हैं एक सौ इक्कीस रुपए। उसके पास पहले थे सौ रुपए, अब हो गए हैं एक सौ इक्कीस रुपए। इसका मतलब उसके टोटल जो उसके पास पैसों की वृद्धि हुई वो इक्कीस रुपए का हुआ। सौ रुपए से एक सौ इक्कीस यानी कि इक्कीस परसेंट की वृद्धि। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।